मैं है इसलामुदिन खान और आप दिख रहे हैं प्रहाटाई मुम्रा के रशीत कंपाउंड के पास श्री रंका में कल एक इमारत की तीसरी मंजिल से दो बच्चों को फेकने की घटना सामने आई थी आपको बता दे कि माउंट बी विंकित तीसरी मंजिल से एक आसिफ नाम के शक्स ने जोहान सयद जिसकी उम्र लगभग चार साल बताई जा रही है और जैनब अंसारी जिसकी उम्र छे साल बताई जा रही है इन दोनों बच्चों को फेकने की वारदात सामने आई थी जिसमें से जोहान सयद की मौत हो गई थी जाला कि इस पूरे मामले में जो है जोहान सयद के परिवार वालों को यह जानकारी मिले कि मुंबरा पुलिस जिसे हिरासत में ली है आसिफ नाम उस शक्स का उसके उपर अभी तक एफायार नहीं दर्ज की है और उन्हें ऐसा जानकारी मिला कि कोई एफायार आगे दर्ज नहीं होगा इसके वज़े से जो है परिवार के लोगों में गुस्सा हो गया इमारत के लोग आसपास की लोग सभी लोग इमारत के पास इकठा हो गये और वहाँ पर समाज सेवक रिहान पीतल वाला और समाजवाजी के कारेकरता भी महाँ पर पहुँच गए हरा की महाँ से फिर ये लोग हॉस्पिटल पहुँचे और डेट बोडी लेकर जो है ये मुम्रा पुलिस टेशन पहुँच गए आपको पता दे कि जोहान सयद की जो डेट बोडी थी वो मुम्रा पुलिस टेशन लेकर पहुँचे और पुलिस मुम्रा पुलिस से बातचीत किये गए कि आख जो लोग थे उन लोगों के काफी समझाने के बाद पुलिस के तरफ से ऐसा आश्वासन दिया गया कि पुलिस अभी इस पुरे मामले की जाच परताल कर रही है इसकी प्रोसेस जारी है जो बच्ची तीसरी मंजिल से फेका गया था जिसका नाम जैनब अंसारी उससे भी पुल जो है लड़की को फेका था उसके बाद फिर लड़के को फेका था ऐसा वो बयाद दे रही यह वीडियो सेट बोड़ी में वाइरल भी हो रही है लेकिन पुलिस के अश्वासन मिलने के बाद फिर जो है अब इन लोगों ने बताया कि पुलिस ने कहा है कि एफ आई यार ज जो है मुम्बरा पुलिस टेशन से डेट बोड़ी लेकर अपने घर गए है और बताया जा रहा है कि जोहां सेयद इसकी डेट बोड़ी जो है अब दफन की जाएगी लेकिन परिवार की मांग यही है कि पुलिस ने जिस आसिफ नाम के शक्स को इरासत में लिया है उसके आपको समाते हैं आप लोग पुलिस टेशन आये थे यहां पर सीनियर साफ से मुलाकात के जो बच्चे का चाचा है उनका यह बोलना था कि पुलिस ने कम्प्लेंट नहीं करी तो शीजियर साब जो हमारे थे उन्होंने बताए शीजियर साब को भी ए निलेकिन उनके उस पर बताए है कि भाई हम अशाम तक के अभी एक टीम गई है हमारी बच्ची का स्टेट्मेंट लेने के लिए स्टेट्मेंट का वाम काम पूरा हो जाए तो आप तक के मुल फायर ले लेंगे आप यह जो मामला है तक्विन का यह कर लिए और हंब्रड परसंट उसके उपर एफ लगारों फायार होगी तbी हम तफ्तिन करें पर यहीं पो चीज व सरके सामने रखा सर ने बोला कि नहीं हाओ आज तक मैं करता हूं शाम तक तो ठीक है ए इन्शाल्ला देख वह को तो तो ठीक है उसकी आभी मैं भी स्टिट्मेंट नहीं तफ्तिन हो आभी वेस्टिट्म करेंगे उसका आप लोग बिल्कुल 99 परसंट हो गया प्रोसीजर में है वो चीज़े तो कुछ कानूनी के नीचे भी काफी महिलाये कठा हो गई थी क्या ऐसा वहाँ पर क्या हो गया था यह वाद सामने आई कि पुलिस अपायार नहीं ले रही इस वज़े ज्यारा में यही भी प्रोसीजर और बसा कुछ नहीं था बच्ची होश है उसके बाद पुलिस ने बच्ची से लिये वो चीस से प्रोसीजर वो चालूना वह व है भाला टीशे वहाँ अपनी तरफ काम हुआ है और सर ने हम लिए उसके बढ़ा वीडियों पूरे तोर्प्नानिया जब यह पुरा स्टेप क्लेर होगा तब अपना हो देंगे वह चीजे बताएंगे बची ने क्या बैया दो